नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की एमलोंग टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है एमलोंग टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और एमलोंग टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की एमलोंग टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए एमलोंग टैबलेट का उप्योग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है, यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है, उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए एमलोंग टैबलेट का उप्योग किया जाता है, एमलोंग टैबलेट ब्लड प् जोखिम अधिक हो जाता है इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़़ से आखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है एमलोंग एक ब्रैंड नेम है एमलोंग टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन एमलोडीपीन होता है एमलोंग टैबलेट 2.5 5MG, 5MG वद 10MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में M-Long Tablet की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में M-Long Tablet की वज़ा से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं जैसे सिरदर्ध होना, शरीर में ठकान होना, उल्ती आने का मन होना, पेट में दर्ध होना और नीन अधिक आना आदी Side Effects M-Long Tablet की वज़ा से हो सकते हैं अब हम डिसकस करेंगे की M-Long Tablet को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है M-Long Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुआत में M-Long 2.5 M-G Tablet को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर M-Long 5 M-G Tablet या M-Long 10 M-G Tablet को भी दिन में एक बार लेने की सलाह दे सकते हैं M-Long Tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है अब हम दिसकस करेंगे की M-Long Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Blood pressure को अच्छी तरह से नियंतरण में करने के लिए आपको M-Long Tablet के साथ-साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए Smoking नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए इसके अलावा Blood pressure को अच्छी तरह से नियंतरण में लाने के लिए आपको regular exercise करनी चाहिए Pregnant महिलाओं के लिए M-Long Tablet का सेवन करना recommended नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर M-Long Tablet को लेने की सला दे सकता है वैसे M-Long Tablet मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है लेकिन इसकी वज़से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई side effects नोटिस नहीं किये गए है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका M-Long Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है